हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है NOWLEDGE PARK YouTube channel पे। मैं आशा करता हूं कि आप स्वस्थ होंगे, आपका परिवार स्वस्थ होगा और आप अपनी पढ़ाई जारी रखे होंगे। दोस्त, जैसे ही कोरोना काल ख़त्म होगा फ्रेंड, जितने भी एग्ज़ाम रुके हुए हैं वो एग्ज़ाम होना शुरू हो जाएंगे। मैं अब भगवान से यही प्रार्थना करूंगा जल्दी से जल्दी ये जो बुरा दौर है वो ख़त्म हो जाए और आशा की एक नई किरण के साथ सबका एक आगाज़ हो नया। तो फ्रेंड, आज का जो हमारा सेशन है उसमें मैं लेकर आया हूँ हंड्रेड क्वेश्चन जो बायोलॉजी से रिलेटेड है। तो फ्रेंड, वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, अगार अगार किससे प्राप्त किया जाता है? तो फ्रेंड, अगार अगार जो होता है वो क्लोरेला से प्राप्त किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अमीबा का प्रचलन अंग होता है, मतलब अमीबा अपना मूवमेंट किस तरीके से करता है? तो फ्रेंड, ये करता है फॉल्स फीट, मतलब कूट पाथ से करता है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। जो अमीबा एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है फ्रेंड, ये इसके अंदर भी क्या होता है, जितने ह्यूमन के अंदर मतलब ट्रांसपिरेशन, ठीक है, इजेक्शन और एसिमिलेशन, सारा कुछ किसके अंदर होता है फ्रेंड? अमीबा के अंदर होता है। और ये अपना मूवमेंट किसकी तरह दिखाता है फ्रेंड? ठीक है, फीट जो होता है, कूट पात जिसे बोलते हैं फॉल्स फीट, उसके द्वारा होता है ये। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक कपी नहीं है? इनमें से बताना है कौन सा कपी नहीं है। तो फ्रेंड, जो लंगूर हमारा है वो कपी नहीं, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। बाकी गिबन, ओरेंगुटान, गोरिल्ला ये सभी कपी वर्ग में है और लंगूर हमारा बानर वर्ग में आता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय वन्य जीव के संदर्भ में उड्डयन वल्गुल निम्न में से क्या है? क्या चमगादड़ है, गिद्ध है, बलाक है या चील? तो इसको बोलते हैं हम फ्रेंड चमगादड़। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस कारण एक माता-पिता की सभी संतानें एक समान नहीं होती है? आनुवंशिक भिन्नता के कारण, वातावरण की भिन्नता के कारण या उपरोक्त दोनों? तो फ्रेंड, ये दोनों होती हैं, मतलब आनुवंशिकता के कारण भी होती हैं और वातावरण की विभिन्नता के कारण ही होती हैं। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, उपयुक्त दोनों। अगला क्वेश्चन है, मेढक का लार्वा क्या कहलाता है? तो फ्रेंड, मेढक के जो लार्वा को हम बोलते हैं टेडपोल। ठीक है, मेढक के लार्वा को हम क्या बोलते हैं फ्रेंड? टेडपोल बोलते हैं। और इसमें बाह्य निषेचन होता है। क्या होता है? मेढक में बाह्य निषेचन होता है। अगला क्वेश्चन है, जीन अवस्थित होते हैं। फ्रेंड, ये बताना है कि जीन किसमें अवस्थित होते हैं? क्या गुणसूत्रों में, माइटोकॉन्ड्रिया में होते हैं, राइबोसोम में या हरित लवक में? तो फ्रेंड, जीन जो हमारे होते हैं वो गुणसूत्रों में अवस्थित होते हैं। अगला क्वेश्चन है, विकास की प्रक्रिया में मनुष्य का निकटतम प्राणी कौन सा है? हिरण, गाय, बाघ, बंदर। तो फ्रेंड, ये हमारा है बंदर।
अगला क्वेश्चन हमारा जो है, जीव जीवन की उत्पत्ति हुई है पहाड़ों पर, वायु में, जल में, भूमि में। तो फ्रेंड ये हुई हमारी जल में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में यूरिया का निर्माण फ्रेंड कहाँ होता है? तो फ्रेंड ये हमारा होता है यकृत में। जो यूरिया का निर्माण होता है फ्रेंड ये होता हमारा कहाँ होता है? यकृत में होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस एक सर्प का भोज्य पदार्थ भोज्य मुख्य रूप से अन्य सर्प है? मतलब ऐसा कौन सा सर्प है जिस जो सर्प को ही खाता है? इनमें से ऑप्शन हमारा है सरल पादुप, नागराज, रैप्टन रप, कुरैल। तो ये हमारा फ्रेंड है नागराज। अगला क्वेश्चन है, कोशिका में पाया जाने वाला आनुवांशिक पदार्थ कौन सा है? तो फ्रेंड ये हमारा है डीएनए, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो हमारा सी होगा वो करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा प्राणी सांपों से लड़ता है? इसमें से बताना फ्रेंड कौन सा प्राणी जो है सांपों से लड़ता है, वो हमारा है नेवला, ठीक है। नेवला और सांप की लड़ाई तो आपने देखी ही होगी। अगला क्वेश्चन हमारा है फ्रेंड, जीन है, इसमें से बताना जीन हमारा क्या है? आरएनए का एक भाग है, डीएनए का एक भाग है, क्रोमोसोम का एक भाग है या यकृत का एक भाग है। तो फ्रेंड ये हमारा डीएनए का एक भाग है। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कीट नहीं है? खटमल, मच्छर, घरेलू मक्खी और मकड़ी। तो फ्रेंड मकड़ी जो हमारी है वो कीट में नहीं आती, बाकी खटमल, मच्छर और घरेलू मक्खियाँ आती हैं, जिनमें तीन पैर मतलब आ, तीन पैरों का जोड़ा होता है फ्रेंड, वो हमारी कीट वर्ग में आती हैं और बाकी मकड़ी में आठ पैर होते हैं, इसलिए ये कीट वर्ग में नहीं आता है। श्वसन की प्रक्रिया संपन्न होती है, बताना है हरित लवकों में, राइबोसोम में, लाइसोसोम में या माइटोकॉन्ड्रिया में। तो फ्रेंड जो श्वसन की प्रक्रिया संपन्न होती है हमारी होती है माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा और इसे हम power house of the cell बोलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, मनुष्य में द्विगुणित क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है? तो फ्रेंड ये होती है हमारी twenty three, option number A हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, घरेलू मक्खी का लार्वा कहलाता है, इमेंगो, मैंगोट, प्यूपा या इनमें से कोई नहीं। तो इसे कहते हैं फ्रेंड मैंगोट बोलते हैं। घरेलू मक्खी का जो लार्वा होता है वो फ्रेंड होता है मैंगोट। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है फ्लोरोमोन्स पाए जाते हैं, इसमें बताना है फ्लोरोमोन्स किसमें पाए जाते हैं? तो फ्रेंड ये कीटों में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, नाभिरज्जु है, इनमें से बताना है नाभिरज्जु इसमें से कौन सा है? प्रौढ़ सहयोगी है, भ्रूण ऊतक है, रेशेदार ऊतक है या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड ये हमारा है प्रौढ़ संयोजी ऊतक है हमारा नाभिरज्जु।
अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एक मीन नहीं है? के fish, silver fish, flying fish या कटल फिश। तो फ्लाइंग फिश इसमें से हमारा मीन नहीं है, बाकी क्रे फिश, सिल्वर फिश और फ्रेंड ये हमारा कटल फिश में से हमारा फ्लाइंग फिश जो है वो फिश नहीं है। अगला क्वेश्चन है, बिच्छू का विष कहाँ होता है? पैरों में, डंक में, मुख में या हाथ में? तो फ्रेंड बिच्छू का जो डंक, अ, विष होता है वो डंक में इसके होता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एक ग्रंथि नहीं है? तो फ्रेंड थायराइड, अग्नाशय, यकृत और जठर। तो फ्रेंड जठर हमारा ग्रंथि नहीं, बाकी थायराइड, अग्नाशय और यकृत हमारा ग्रंथि है। अगला क्वेश्चन है, रक्त की अशुद्धियाँ किस अंग में जाकर छनती हैं? तो फ्रेंड ये हमारे छनती हैं वृक्कों में, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। जो रक्त की, रक्त की अशुद्धियाँ होती हैं वो जाकर के वृक्क में छन जाती हैं, प्यूरिफाई होती हैं। रक्त समूह के खोजकर्ता कौन है? तो फ्रेंड ये हमारे हैं Karl Landsteiner. Option number A हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। रक्त समूह के खोजकर्ता कौन है? लैंडस्टीनर हैं। अगला क्वेश्चन है, सबसे विषैला सर्प कौन सा है? इसमें से बताना है सबसे विषैला कौन सा है? मूस सर्प, वृक्षीय सर्प, करैल या पाइथन। तो फ्रेंड करैल जो कतै, सॉरी करैत जो है वो सबसे विषैला सर्प इसमें से है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें रक्त नहीं होता किंतु श्वसन होता है? तो फ्रेंड बताना है केचुआ, कंगारू, हाइड्रा या तिलचट्टा। तो फ्रेंड हाइड्रा में रक्त नहीं होता लेकिन वह श्वसन करता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नरसिंह प्राणी कौन सा है? तो फ्रेंड नरसिंह प्राणी जो हमारा है वो हमारा है कछुआ। कछुआ जो है पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा दिन तक जीवित रहने वाला प्राणी है। अगला क्वेश्चन हमारा है, डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया है? तो फ्रेंड ये दिया हमारा वॉटसन एंड क्रिक ने। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, समुद्री सर्प को कहा जाता है cuttle fish, silver fish, devil fish या हाइड्रोफिश। तो फ्रेंड समुद्री जो सर्प होते हैं उनको हम हाइड्रोफिश के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, अनाक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद क्या होता है? प्यूमेरिक अम्ल, पायरुविक अम्ल या जल या लैक्टिक एसिड। तो फ्रेंड ये होता है एन एरोबिक रेस्पिरेशन में जो अंतिम उत्पाद बनता है वो होता है हमारा लैक्टिक एसिड होता है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा फ्रेंड करेक्ट हो जाएगा। एन एरोबिक रेस्पिरेशन में अंतिम उत्पाद हमारा लैक्टिक एसिड होता है। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है फ्रेंड? तो इसमें से बताना प्रमस्तिष्क जो हमारा फ्रेंड होगा वो सबसे बड़ा भाग होता है और ये पूरे ब्रेन का लगभग दो बटे तीन भाग ये प्रमस्तिष्क होता है। अगला क्वेश्चन है, सेरेब्रम किससे संबंधित है? यकृत से, नाड़ी से, हृदय से या फिर मस्तिष्क से? तो फ्रेंड सेरिब्रम जो होता है वो मस्तिष्क से संबंधित होता है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेफ्रॉन किससे संबंधित है फ्रेंड? बताना है, यकृत से, आमाशय से, वृक्क से या हृदय से। तो नेफ्रॉन किसकी यूनिट होती है फ्रेंड? ये होती है वृक्क की यूनिट होती है। अगला क्वेश्चन है, मानव में गुणसूत्रों की कुल संख्या कितनी होती है? तो ये होती है हमारी 46 होती है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, निम्न में से किसके अधपके मांस खाने से फीता कृमि मनुष्य की आंत में पहुंचता है? बकरी, सुअर, गाय या भेड़? तो ये फ्रेंड अगर हम सुअर का जो अधपका मांस खाते हैं तो उससे कौन सा फीता, ठीक है, फीता कृमि जो होता है फ्रेंड मनुष्य की आंत तक पहुंच जाता है। ठीक है, तो किसके मांस से फ्रेंड? सुअर के अधपके मांस से। हाल ही में लुप्त हुआ जंतु कौन सा है? इनमें से बताना है, ड्रेको, मैथर, डायनासोर, कौन सा इसमें से फ्रेंड लुप्त, हाल ही में लुप्त हुआ जंतु है? तो ये हमारा डायनासोर है। ठीक है, और ड्रैको को फ्रेंड हम बोलते हैं उड़ने वाली छिपकली। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, विषैली छिपकली इनमें से कौन सी है फ्रेंड? बर्नल, कैमिलियन, हेलियोड्रामा, इनमें से कोई नहीं। तो ये फ्रेंड हेलोडर्मा जो है हमारा एक विषैली छिपकली है, हिलोडर्मा। टिड्डी क्या है फ्रेंड? टिड्डी इसमें से बताना है क्या है, पक्षी, कीड़ा, रसायन या रोग। तो फ्रेंड जो टिड्डी होता है वो एक कीड़ा होता है। अगला क्वेश्चन है, निषेचन की प्रक्रिया कहाँ होती है? गर्भाशय में, अंडग्रंथि में, अंडवाहिनी में या फ्रेंड इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड जो निषेचन की प्रक्रिया होती है वो अंडवाहिनी में होती है। अगला क्वेश्चन हमारा है, मानव शरीर की किन ग्रंथियों की कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन शक्तियां होती हैं? मतलब सबसे कम सेल डिवीजन कहाँ पर होता है? तो फ्रेंड सबसे कम जो सेल डिवीजन होता है हमारा मस्तिष्क की कोशिकाओं में होता है। और सबसे ज़्यादा कहाँ होता है फ्रेंड? तो होता है सबसे ज़्यादा लीवर में होता है। अगला क्वेश्चन है, जेली फिश के नाम से जाना जाता था, हाइड्रा, अमीविला, आरियाल, इसमें से बताना है किसको हम जेली फिश के नाम से जानते हैं। तो फ्रेंड आरिलिया को हम किस नाम से जानते हैं? जेली फिश के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, मेढक के हृदय कितने कक्ष में बटे होते हैं? तो फ्रेंड मेढक के जो हृदय होते हैं वो तीन कक्ष में बटे होते हैं। और मेढक फ्रेंड एक एम्फीबियन है जो जल और थल दोनों पे रहता है। अगला क्वेश्चन है, कीटों में कितनी जोड़ी टांगें होती हैं? तो फ्रेंड ये होती है हमारे तीन जोड़ी टांगें होती हैं कीटों में। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। पक्षियों की हड्डियां होती हैं ठोस, वलित, मजबूत या फिर मजबूत और ठोस दोनों। तो फ्रेंड ये होती हैं वलित होती हैं। ठीक है, किस टाइप की होती हैं? वलित होती है हमारी हड्डियां। किसको फ्रेंड हड्डियां होती हैं? पक्षियों की।
अगला क्वेश्चन हमारा, मधुमक्खी और कीड़ी किस वर्ग से संबंधित है? कीट, कीटाणु, टिड्डा, इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड मधुमक्खी और कीड़ी किससे है? कीट वर्ग से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, पांडा भी उसी कुल का है जिसका है भालू, खरगोश, कुत्ता, बिल्ली। इसमें से फ्रेंड भालू जिस कुल का है उसी कुल का हमारा पांडा भी है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। निद्रा रोग फैलाने वाली, मतलब निद्रा मतलब कि स्लीपिंग सिकनेस बीमारी कौन फैलाता है फ्रेंड? तो इसमें से तो ये फैलाता है फ्रेंड ट्राइकोसोमोनास, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हमारा ट्रिपेनो ट्रिपेनोसोमा जो मक्खी होती है फ्रेंड, सॉरी यहाँ पर गलती हो गई, ट्रिपेनोसोमा जो मक्खी होती है उसी के कारण स्लीपिंग सिकनेस बीमारी होती है। इसमें से फ्रेंड बताना है कि लड़का जब पैदा होता है तो इसमें क्रोमोसोम क्या होता है फ्रेंड, बताना है कि कौन से गुणसूत्र हमारे होते हैं। तो फ्रेंड ये होते हैं हमारे एक्स वाई गुणसूत्र होते हैं जब लड़का पैदा होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, तालाबों और कुओं में निम्न में से किस एक को छोड़ने से मच्छरों पर नियंत्रण पाया जा सकता है? तो फ्रेंड ये गैम्बूशिया फिश होती है जो मच्छरों को खाती है, इसे हम मॉस्किटो फिश के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड गैम्बूशिया फिश को हम मॉस्किटो फिश के नाम से भी जानते हैं। स्पंज के सिरे पर स्थित बड़ा छिद्र कहलाता है। स्पंज के जो फ्रेंड होते हैं उनके सिर पर जो बड़ा छिद्र होता है उसे हम क्या बोलते हैं? अस्कुलम बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, माता पिता के गुण उन्हीं संतानों के में किसके द्वारा स्थानांतरित होते हैं? रक्त के द्वारा, गुणसूत्र के द्वारा या फिर हार्मोन के द्वारा? तो फ्रेंड गुणसूत्र के द्वारा माता पिता के जो गुण होते हैं वो संतानों में ट्रांसफर होते हैं। शीत रक्तीय प्राणी कौन सा है? इसमें से बताना है कि जो कोल्ड ब्लडेड कौन सा है, मछली, छिपकली, मेढक या ये सभी। तो फ्रेंड ये सभी मछली, छिपकली और मेढक सभी क्या हैं? कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड जो हमारा स्लीपिंग सिकनेस जो बीमारी कौन फैलाती है फ्रेंड? सीसी मक्खी फैलाती है स्लीपिंग सिकनेस बीमारी। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन हमारा है, मच्छर में लाल खून का उभर आना किस पर पोषण के कारण होता है? पौधे, केचुआ, स्तनधारी, तिलचट्टे। मच्छर में लाल खून का उभर आना किस पर पोषण के कारण होता है? तो फ्रेंड ये होता है ना स्तनधारी से, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। जीन का वर्तमान नाम वाले वैज्ञानिक है। जीन का जो वर्तमान नाम वाले वैज्ञानिक कौन है फ्रेंड? ये तो हमारे हैं जोहानसन, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा।
जैव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया था? न्यू, न्यूटन ने, लैमार्क ने, डार्विन ने, आइंस्टीन ने। तो लैमार्क ने सबसे पहले जैव विकास को समझाया था। अगला क्वेश्चन हमारा है, किसी जीवित देह के भीतर कोशिका या ऊतक की मृत्यु को क्या कहते हैं फ्रेंड? इसमें से बताना इसको क्या कहते हैं फ्रेंड? इसको बोलते हैं न्यूट्रोफिलिया। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस समूह के जीवों का डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में महत्व होता है? तो इसमें से बताना फ्रेंड, देखिए ऑप्शन है, तो यहाँ पर टाइटम जो होता है फ्रेंड, इसकी आ, उप, क्या कहते हैं, इसकी हेल्प से हम जीवों की जो मृत्यु होती है उसका पता लगाने में यूज करते हैं, तो उसका नाम है टाइटम। केचुए में कितनी आंखें होती है फ्रेंड? तो केचुए में कोई आंखें नहीं होती हैं। पुरुषों की नसबंदी को क्या कहते हैं फ्रेंड? इनमें से बताना है पुरुषों की नसबंदी को हम क्या कहते हैं। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन होगा फ्रेंड वैसेक्टोमी, ठीक है, वैसेक्टोमी हमारा किसको बोलते हैं फ्रेंड? पुरुषों की नसबंदी को हम बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, मानव का जो मूत्र होता है फ्रेंड पीला किस कारण होता है? तो ये होता है हमारे यूरोक्रोम के कारण होता है। अगला क्वेश्चन हमारा है, संसार में किसकी जीव की सर्वाधिक संख्या सर्वाधिक है फ्रेंड? संसार में किस जीव की सर्वाधिक जनसंख्या है? पक्षी, सरीसृप, भृंग, मछली। तो फ्रेंड मछली की जो संख्या है वो सर्वाधिक है पूरे संसार में। उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है? तो फ्रेंड ये किया हमारा डी ब्रिज ने। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्त्रियों की नसबंदी को कहा जाता है फ्रेंड? स्त्रियों की जो नसबंदी होती है उसे हम क्या बोलते हैं? ट्यूबेक्टोमी बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। ट्यूबेक्टोमी किसको बोलते हैं फ्रेंड? स्त्रियों की जो नसबंदी होती है उसको बोलते हैं। मस्तिष्क के किस भाग में भूख लगने व भोजन से दृष्टि की अनुभूति कराने के केंद्र स्थित होते हैं? मस्तिष्क के गोलार्ध में, हाइपोथैलेमस में, अनुमस्तिष्क में, इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड हाइपोथैलेमस से हमें पता चलता है भूख लगने से, ठीक है, भूख और प्यास लगना हमें कहाँ से पता चलता है फ्रेंड? हाइपोथैलेमस से। भारत की सबसे बड़ी मछली कौन सी है? इसमें से बताना भारत की सबसे बड़ी मछली कौन सी है? तो फ्रेंड व्हेल शार्क जो है हमारी भारत की सबसे बड़ी मछली है। अगली क्वेश्चन हमारा है, कृत्रिम गुर्दा निम्न में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है फ्रेंड? परासरण, सक्रिय परिवहन, विसरण या फिर डायलिसिस। तो फ्रेंड आपने सुना होगा जिसका किडनी सही से काम नहीं करता है तो फ्रेंड उसको डायलिसिस कराना पड़ता है। तो इसी प्रोसेस को किस पे काम करता है फ्रेंड? डायलिसिस के प्रोसेस पे काम करता है कृत्रिम गुर्दा।
निम्न में से कौन अंडे देता है और सीधे बच्चे नहीं देता है? इनमें से बताना है कौन सीधे अंडे देता है फ्रेंड, बच्चे नहीं देता है। तो फ्रेंड एकिडना जो है वो किसके अंदर आता है? मैमल्स के अंदर आता है फ्रेंड, और ये अंडे देता है, बच्चे नहीं देता है। याद रखिए ये क्या है? मैमल है एकिडना, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बच्चों के लिंग निर्धारण के लिए उत्तरदायी क्रोमोसोम होता है पिता का, माता का, माता और पिता दोनों का। तो फ्रेंड ये होता है पिता का। चप्पल की आकृति का जंतु कौन सा है? पैरामीशियम है। तो फ्रेंड हमारा जो चप्पल की आकृति वाला जो जंतु है वो हमारा है पैरामीशियम, ठीक है। पैरामीशियम की जो आकृति होती है वो चप्पल नुमा होती है फ्रेंड। किस रुधिर वर्ग में कोई एंटीजन नहीं पाया जाता? फ्रेंड ओ वर्ग में कोई भी एंटीजन नहीं पाया जाता है, ये आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, अजार, काला अजार उत्पन्न करने वाला प्रोटोजोआ कौन सा है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड। तो फ्रेंड ये हमारा है लिस्मेनिया जो है वो काला जार उत्पन्न करने वाला एक प्रोटोजोआ है। ये भी पूछा जा सकता है फ्रेंड कि काला जार किससे होता है, तो आपको याद रखना होगा कि प्रोटोजोआ द्वारा ये बीमारी फैलती है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, रक्त में प्रतिस्कंदन पदार्थ कौन सा है, ये बताना है। तो ये हमारा है हेपरिन, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आर एच फैक्टर का नाम किससे संबंधित है? भालू से, बिल्ली से, मनुष्य से या फिर बंदर से? तो फ्रेंड बंदर से हमारा आर एच फैक्टर का नाम संबंधित है, यहाँ पे याद रखिएगा बंदर से ये संबंधित है। एक वर्णांध पुरुष एक सामान्य महिला से विवाह करता है तो वर्णांधता के लक्षण उत्पन्न होंगे उसके पुत्रों में, पुत्रियों के पुत्र में, पुत्रों के पुत्र में या पुत्रियों में। तो फ्रेंड ये हो जाएगा पुत्रियों के पुत्र में, ठीक है। आपको पता होना चाहिए फ्रेंड वर्णांधता मतलब कलर ब्लाइंडनेस जो होता है वो एक जेनेटिक डिजीज है, मतलब माता पिता द्वारा उनके बच्चों में होता है। तो फ्रेंड बताना यहाँ पर कि एक पुरुष है जिसको कलर ब्लाइंडनेस है और एक महिला है जिसको कलर ब्लाइंडनेस नहीं है, तो किस बच्चे में जो होगा ये कलर ब्लाइंडनेस की बीमारी आएगी, तो जो इन दोनों के जो पुत्रियां होंगी उनके पुत्र में ये बीमारी आ सकती है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्त। निम्न में से कौन सा एक लिंग संलग्न रोग है, इसमें से बताना। तो फ्रेंड ये हमारा है वर्णांधता, ठीक है, कलर ब्लाइंडनेस जो हमारा एक जेनेटिक बीमारी है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है, मैमथ पूर्वज थे। तो फ्रेंड मैमथ जो थे हाथी के पूर्वज थे।
अगला क्वेश्चन हमारा है, मलेरिया परजीवी तथा अमीबा को किस श्रेणी में रखा गया है? तो फ्रेंड मलेरिया प्रोटोजोआ द्वारा होता है और अमीबा भी प्रोटोजोआ के अंतर्गत आता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र है। तो बताना है इसमें से बुद्धि का केंद्र कौन सा है? तो फ्रेंड सेरेबेलम जो हमारा है, सेरिब्रम जो होता है फ्रेंड, वो बुद्धि का केंद्र होता है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अपोहन का प्रयोग किस क्रिया को पूरा करने के लिए किया जाता है? तो फ्रेंड अपोहन का जो प्रयोग करते हैं, डायलिसिस इसको बोलते हैं फ्रेंड, ये हमारा वृक्क के अंतर्गत होता है, ठीक है। इसको इंग्लिश में बोलते हैं हम डायलिसिस। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन मानव मात्र के लिए उपयोगी नहीं है? मधुमक्खी, रेशम कीट, फीता कृमि, केचुआ। तो फीता कृमि जो है फ्रेंड वो मनुष्य के द्वारा मतलब कोई भी यूज में नहीं आने वाला चीज है, ठीक है। बाकी मधुमक्खी, रेशम कीट, केचुआ ये सभी क्या है, मनुष्य के लिए काफी हेल्पफुल है ये। जीवों के प्राकृतिक चयन का सिद्धांत प्रतिपादन किया है, तो फ्रेंड किसने किया है? तो फ्रेंड ये किया है हमारा डार्विन ने, ठीक है। जीवों की प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने दिया है, ये कई बार एग्जाम में आ चुका है फ्रेंड, ये किया है डार्विन ने। अगला क्वेश्चन है, मेढक में फर्टिलाइजेशन की प्रकृति होती है, तो ये फ्रेंड होती है बाह्य, ठीक है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है मेढक के अंतर्गत, ठीक है। किस रुधिर वर्ग में दोनों एंटीजन पाए जाते हैं? तो फ्रेंड ये हमारे पाए जाते हैं, एंटीबॉडी पाई जाती है, ठीक है, कोई एंटीजन नहीं पाया जाता मगर दोनों एंटीबॉडी पाई जाती है, ये होता है हमारा ओ। अगला क्वेश्चन है, ऑक्टोपस एक है, संधिपात, मृदु कछुई, मृदु कवची, तो हमारा फ्रेंड ऑक्टोपस जो है हमारा मृदु कवची होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है फ्रेंड, मानव शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा किसमें पाई जाती है? रक्त में, मूत्र में, वृक्क में, हृदय में। तो फ्रेंड मूत्र में यूरिया की अधिकतम मात्रा पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी होती हुई किसका प्रयोग किया जाता है? एक्सरे का, अल्ट्रावायलेट का, गामा रेस का, अल्ट्रासाउंड का। तो फ्रेंड ये किया जाता है अल्ट्रासाउंड का, ठीक है। किस रुधिर वर्ग में एंटीबॉडी नहीं पाई जाती है? यहाँ पर बताना फ्रेंड, एंटीबॉडी नहीं पाई जाती, तो फ्रेंड ए बी में कोई भी एंटीबॉडी नहीं पाई जाती, और जो हमारा ओ ब्लड ग्रुप है इसमें दोनों एंटीबॉडी पाई जाती हैं। सर्प में मध्य कर्ण नहीं होता है, वे ध्वनि ग्रहण करते हैं कैसे? जीभ से, पैर से, त्वचा से, मुख से। तो फ्रेंड त्वचा से यह ध्वनि ग्रहण करते हैं।
अगला क्वेश्चन है, हमारी छोड़ी हुई सांस की जो सांस छोड़ते हैं फ्रेंड उसमें CO2 की मात्रा कितनी होती है? चार परसेंट, आठ परसेंट, बारह परसेंट या सोलह परसेंट? तो ये होती है हमारी चार परसेंट। और जब हम इनहेल करते हैं तो फ्रेंड कितना होता है? Zero point zero three percent होता है कार्बन डाइऑक्साइड। मगर जब हम एक्सहेल करते हैं मतलब बाहर छोड़ते हैं तो ये होती है चार परसेंट। आपको बताना है कि कौन सी ऐसी गैस है फ्रेंड जिसको हम इनहेल करते हैं तब भी उतना परसेंट होती है और एक्सहेल करते हैं तब भी सेम परसेंटेज होता है। तो वो हमारा है नाइट्रोजन, दैट इज 78%। जब हम इनहेल करते हैं तब भी ये 78% होती है, जब एक्सहेल मतलब सांस छोड़ते हैं तब भी ये 78% होती है। अगला क्वेश्चन हमारा है, मनुष्य के शरीर में मुख्य नाइट्रोजनी अपशिष्ट कौन सा है? Urea, ammonia, ammonium nitrate, uric अम्ल। तो फ्रेंड ये हमारा है यूरिया, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अधिकांश कीट श्वसन करते हैं, इसमें से बताना है फ्रेंड अधिकांश जो कीट है वो कहाँ से श्वसन करते हैं? त्वचा से, वातक तंत्र से, फेफड़े से। तो फ्रेंड ये वातक तंत्र से श्वसन करते हैं, इसे बोलते हैं एक्सटर्नल रेस्पिरेशन, इसको बोला जाता है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है, वर्ण मतलब कलर ब्लाइंडनेस वाले व्यक्ति को लाल रंग कैसा दिखाई देगा फ्रेंड? ऐसा ऐसा वर्ड है फ्रेंड कि थोड़ा गलती हो जा रही है। हरा वाला कलर जो होता है वो आ, लाल रंग कैसा दिखाई देता है फ्रेंड? कलर ब्लाइंडनेस वाले व्यक्ति को वो दिखाई देता है हरा। अगला क्वेश्चन है, भ्रूण के विकास के लिए निम्न में से किस अंग के द्वारा खाद्य की पूर्ति की जाती है? तो फ्रेंड ये की जाती है विंडासन, बीजांडसन के द्वारा की जाती है। अगला क्वेश्चन हमारा है, समजात अंग होते हैं, इनमें से बताना है समजात अंग किसके होते हैं? रचना में, आकार में, रचना और कार्य दोनों में, रचना में और असमान। तो फ्रेंड ये होते हैं रचना में असमान होते हैं समजात अंग जो होते हैं फ्रेंड। मधुमक्खियों का पालन कहलाता है, ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसे बोलते हैं एपिकल्चर, ठीक है। और पिसीकल्चर किसको बोलते हैं फ्रेंड? मत्स्य पालन को हम बोलते हैं पिसीकल्चर। और रेशम कीट पालन को क्या फ्रेंड बोलते हैं हम इसको? सेरीकल्चर। और हॉर्टिकल्चर किसको बोलते हैं आप कमेंट बॉक्स में हमें बताइए। क्रेब्स चक्र किसका संश्लेषण होता है फ्रेंड? क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? तो फ्रेंड ये हमारा होता है पायरुविक अम्ल का संश्लेषण होता है क्रेब्स चक्र में। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? तो फ्रेंड ये हमारा है किंग कोबरा। लास्ट हमारा जो क्वेश्चन है फ्रेंड, तारा मछली निम्न में से किस संघ का प्राणी है? मोलस्का का है, आर्थ्रोपोडा का है, इनाइकोमेटा का है। तो फ्रेंड ये हमारा है इकाइनो इकाइनोडर्मेटा का संघ का ये प्राणी है फ्रेंड, ठीक है। कोई गलती हो गई फ्रेंड तो उसके लिए क्षमा चाहता हूँ, ठीक है। कुछ ऐसे वर्ड्स हैं। और आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। और फ्रेंड इसका मैं पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा फ्रेंड, आप वहां से जाके इस वीडियो को, जो इसका पीडीएफ होगा वो आप डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आंसर भी दिया हुआ है, क्योंकि मैंने इसके पहले कोई भी ऐसा नहीं वीडियो बनाया जिसमें आंसर दिया हुआ था। तो आप टेलीग्राम में जाकर के इसको डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक है। Thank you.